Hello and welcome to Radiant Academy. मैं Amol Chepe आप सभी का स्वागत करता हूं Radiant Academy के इस नए लेक्चर में। आज 17 दिसंबर 2022, आज हम आज के Current Affairs देखेंगे। Current Affairs के एंड में आपको एक स्लाइड मिलेगी जिसमें कुछ क्वेश्चंस होंगे। पांच क्वेश्चंस है आज के लिए, तो उन पांच क्वेश्चंस के आंसर आपको स्लाइड, सारी स्लाइड्स खत्म होते होते देखनी है। ठीक, तो let us start with आज के करंट किस्से या करंट कहानियां जैसे हम कहते हैं। तो पहला किस्सा क्या है हमारे पास? पहला किस्सा हमारे पास है टोक्यो से। टोक्यो, जापान में का टोक्यो, बराबर। तो अब ये कहानी क्या है, देखो जापान में, जापान ये दुनिया का पांचवा सबसे बड़ा कार्बन एमिटर है। क्या है जापान? दुनिया का पांचवा सबसे बड़ा कार्बन एमिटर। ये फिफ्थ लार्जेस्ट कार्बन एमिटर है, फिफ्थ लार्जेस्ट, बराबर। तो ये पांचवा लार्जेस्ट कार्बन एमिटर है। तो यहां का जो कैपिटल है टोक्यो, वहां की लोकल जो गवर्नमेंट है, यानी वहां की म्युनिसिपैलिटी या म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन जो है वहां की, उसने एक बहुत इंपॉर्टेंट डिसीजन लिया है। और ये डिसीजन क्या है? ये डिसीजन है कि 2025 के बाद टोक्यो में बनने वाली हर एक बिल्डिंग पे अपना खुद का सोलर इलेक्ट्रिसिटी का प्रोडक्शन का यूनिट रहना चाहिए, है ना। मतलब 2025 के बाद टोक्यो में जो भी बिल्डिंग बनेगी उस हर एक बिल्डिंग पे अपनी इलेक्ट्रिसिटी का प्रोडक्शन खुद करना चाहिए, ऐसा इनका, ऐसा इनका डिसीजन है। मतलब अब इनका कहना है हम तुमको इलेक्ट्रिसिटी नहीं देंगे, ऐसा नहीं है, इलेक्ट्रिसिटी देंगे पर अपनी व्यवस्था खुद करने को कहा है। क्या होता है कार्बन एमिशन का मतलब क्या, हम थोड़ा सा पहले समझ ले। कार्बन एमिशन मतलब जो भी हम लोग, जो भी हम लोग प्रोडक्शन करते हैं, जैसे थर्मल पावर प्लांट्स होते हैं, या तो थर्मल पावर प्लांट्स में कोयला जला के इलेक्ट्रिसिटी का प्रोडक्शन होता है। तो जब इलेक्ट्रिसिटी बनती है तो बहुत सारा धुआं बाहर निकलता है। ये धुआं मतलब क्या, ये है कार्बन एमिशन, बराबर। अब जापान का जो टारगेट है कार्बन एमिशन का, वो है 2050 तक इनको नेट जीरो कार्बन एमिटर बनना है। क्या बनना है इनको? 2050 तक इनका टारगेट है 2050 तक zero, net zero carbon emission करना है इनको। यानी जितना भी कार्बन एमिशन करेंगे उतना इनको एब्जॉर्ब करने की क्षमता लानी है। मतलब इसका ये दोनों तरीके से किया जा सकता है। आप कम एमिशन करिए तो आपको एब्जॉर्ब ज्यादा नहीं करना पड़ेगा। तो ये 2050 का टारगेट है। इतना ही नहीं, उनका तो 2030 के लिए और टारगेट है। 2030 के लिए इनका टारगेट क्या है कि जितना 2020 में वो कार्बन एमिशन करते थे उतना ही 2030 तक उनको कम करके लाने का है, राइट। तो इन टारगेट्स को अचीव करने के लिए हर एक शहर को इंडिपेंडेंटली काम करना पड़ेगा। तो इसमें टोक्यो ने एक निर्णय लिया है कि अब हर एक रूफ, हर एक जो बिल्डिंग बनेगी दो हज़ार 2025 के बाद में वो हर एक बिल्डिंग पे अपनी सोलर पैनल लगेगी ताकि वो अपना इलेक्ट्रिसिटी खुद बना सके। और ये एक बहुत इंपॉर्टेंट या बड़ा कदम होगा नेट जीरो कार्बन एमिशन का जो इनका टारगेट है 2050 तक पूरा करने का, उसे अचीव करने में। तो I hope ये कहानी जो है आपको टोक्यो से आई हुई यह समझ में आ गई होगी। इसमें एक और चीज इंपॉर्टेंट है, जैसे मैंने कहा ना कि जापान जो है वो पांचवा सबसे बड़ा कार्बन एमिटर है, तो बाकी के चार जो है टॉप के फोर, इनमें कौन कौन है? ये पहला नंबर पे तो है यूएस, सबसे ज्यादा कार्बन एमिशन करने वाला जो कंट्री है दुनिया का वो है यूनाइटेड स्टेट्स। ये दुनिया भर को बताएंगे कि कार्बन एमिशन कम करो, ग्लोबल वार्मिंग हो रही है, लेकिन सबसे ज्यादा पोल्यूशन करने वाली कंट्री कौन है? यूएस। उसके बाद सेकंड नंबर पे है चाइना, हम भी कहीं पीछे नहीं है, दुनिया में तीसरे नंबर पे सबसे ज्यादा कार्बन एमिशन करने वाली कंट्री में इंडिया का नाम इंडिया है तीसरे नंबर पे। फिर आता है रशिया और फिर आता है जापान। ये चाइना यहाँ गलत आ गया, यहाँ होना चाहिए था जापान, है ना। तो Japan is the fifth largest, Japan is the fifth largest carbon emitter in the world. ठीक, तो ये चीज, ये कहानी जो है वो आपको समझ में आ गई होगी अब। ठीक, चलो तो अब चलते अगले डिसीजन पे, अगले पॉइंट पे। अगला पॉइंट क्या है? इंडिया ये दुनिया की पहली ऐसी कंट्री बन रहा है जो सैटकॉम का स्पेक्ट्रम का ऑक्शन करेगी। क्या करेगी? सैटकॉम के स्पेक्ट्रम का ऑक्शन करेगी। अब पहले ये सैटकॉम क्या है वो समझ लेंगे, फिर हम लोग आ, बाकी ऑक्शन क्या होता है, कैसे होता है, ये जानेंगे। पहले तो आप ये समझिए, अभी जो हम लोग फोन यूज कर रहे हैं वो टेलीकम्युनिकेशन है, बराबर है, उसको बोलते हैं टेरेस्ट्रियल कम्युनिकेशन या टेलीकम्युनिकेशन भी बोल सकते हैं। कैसे होता है टेलीकम्युनिकेशन? तो हमारे यहाँ जो टेलीकम्युनिकेशन अभी हो रहा है वो क्या हो रहा है कि केबल्स के थ्रू सारे टेलीकॉम के सेंटर्स या टावर्स जो है वो कनेक्टेड है। ये तुम्हारा टावर है, ये केबल के थ्रू कनेक्टेड है, और ये टावर से फिर आपको वेव्स इधर आती है और जो हमारे मोबाइल तक पहुंचती है। तो मेजर जो डेटा ट्रांसफर होता है, बाकी सब होता है, वो केबल्स के थ्रू होता है। जैसे कुछ दिन पहले मैंने आपको बताया था, टू अफ्रीका पल्स नाम का प्रोजेक्ट है जिसमें समंदर के अंदर से बहुत बड़ी बड़ी केबल्स डालने का एक बहुत महत्वाकांक्षी प्रोजेक्ट मेटा ये कंपनी कर रही है, और जिसका एयरटेल उसके साथ काम करके वो एयरटेल के लैंडिंग स्टेशन पे लाने वाली है। तो ये जो सारा ट्रांसफर होता है वो सारा होता है केबल्स के थ्रू, बराबर। पर एक दूसरा अब टेलीकम्युनिकेशन का है, वो कैसा है? सैटेलाइट के थ्रू, कि आप लैंड पे खड़े हैं, आपने यहाँ पे सैटेलाइट पे कम्युनिकेशन किया और फिर सैटेलाइट से इधर आ गया, तो ये होता है सैटकॉम। जैसे हम जमीन पे जो होता है टेरेस टेरेस्ट्रियल लेवल पे, उसको हम लोग टेलीकॉम बोलेंगे, तो सैटेलाइट से जो कम्युनिकेशन होगा वो होगा सैटकॉम। अब इसके लिए काफी कंपनीज ने लाइसेंस के लिए ऑलरेडी अप्लाई कर चुके हैं। जैसे वन वेब नाम की एक कंपनी है जिसको एयरटेल बैक करता है, तो वो वन वेब की कंपनी है जो सैट, सैटेलाइट कम्युनिकेशन में आने की सोच रही है। जियो स्पेस टेक करके एक कंपनी है जियो की, जो सैटेलाइट कम्युनिकेशन में आएगी।
जो सैटेलाइट कम्युनिकेशन में है बेसिकली। स्टारलिंक यानी एलन मस्क की जो कंपनी है वो सैटेलाइट कम्युनिकेशन के लाइसेंस के लिए अप्लाई कर चुकी है। तो ये कंपनी सैटेलाइट कम्युनिकेशन इनको करना है। तो अब सैटेलाइट कम्युनिकेशन करना है तो उसके लिए जो फ्रीक्वेंसी रेंज होगी उसका ऑक्शन करेंगे। अब देखो, आ, आपने कुछ ही दिन पहले ये देखा था हमने सबने कि 5G का ऑक्शन हुआ था, 5G का, बराबर है। तो 5G का ऑक्शन ये जो था ये टेलीकम्युनिकेशन में आने वाला है, ऑक्शन हो गया। अब वो तो कुछ फ्रीक्वेंसी रेंज है जो बेची जाती है सरकार द्वारा और वो फ्रीक्वेंसी रेंज यूज करने के लिए फिर कंपनीज गवर्नमेंट को पैसा देती है। वैसे ही अभी स्पेस के, स्पेस के सेक्टर में होगा, सॉरी सैटेलाइट के सेक्टर में होगा कि कुछ फ्रीक्वेंसी रेंज यूज करने की परमिशन सरकार से लेनी पड़ेगी और उसके लिए सरकार पैसे देगी। तो दुनिया में पहली कंट्री बनी है इंडिया जो ये सैटेलाइट कम्युनिकेशन का जो स्पेक्ट्रम रहेगा, स्पेक्ट्रम मतलब क्या, फ्रीक्वेंसी रेंज, बराबर है। तो ये स्पेक्ट्रम का जो है इसका ऑक्शन करने वाली पहली कंट्री बनेगी इंडिया, सैटेलाइट कम्युनिकेशन के स्पेक्ट्रम का, बराबर है। 5G में भी हमने स्पेक्ट्रम का ऑक्शन किया था, लेकिन वो अलग चीज है, टेलीकम्युनिकेशन में आएगी। अब हम लोग बात कर रहे हैं सैटेलाइट कम्युनिकेशन की, यानी सैटकॉम का स्पेक्ट्रम, उसका ऑक्शन होगा, वो करने वाली पहली कंट्री बनेगी इंडिया। बोला किसने? ये बोला ट्राई ना, ट्राई के जो चेयरमैन है पीडी वाघेला जी, इन्होंने बोला है। ट्राई मतलब क्या? अब ट्राई का मतलब क्या होता है? TRAI, TRAI is telecommunication, telecom regulatory authority of India, telecom regulatory authority of India, है ना, अथॉरिटी ऑफ इंडिया। तो ट्राई के जो चेयरमैन है पीडी वाघेला साहब, उन्होंने ये बोला है। अब ये ऑक्शन कैसे होगा, इसका मॉडल क्या होगा, इन सारी बातों पे अभी चर्चा होनी है, लेकिन जब भी चर्चा होगी और वो जो भी आपके काम की रहेगी वो आपके लिए मैं लेके आऊंगा, ठीक है। तो ये पॉइंट आपको क्लियर हो गया होगा कि सैटेलाइट सैटकॉम का, सैटकॉम के स्पेक्ट्रम का ऑक्शन मतलब क्या चीज है, ये समझ गया होगा, ठीक है। चलो अब चलते हम लोग अगले पॉइंट की ओर। आगे क्या है हमारे लिए? अगला जो है वो एक बहुत इंपॉर्टेंट मिसाइल का टेस्ट फायर हमने किया है, उसके बारे में जानेंगे। क्या है ये मिसाइल का नाम क्या है? तो ये मिसाइल का नाम है अग्नि 5 मिसाइल, बराबर है। क्या दिया है हमारे पास जो पॉइंट है उसमें क्या लिखा है? India, India successfully carries out night trials of Agni 5 missiles. Agni 5 missiles के नाइट ट्रायल्स हमने सक्सेसफुली कर लिए, बराबर है। अब पहली चीज, पहली चीज तो ये समझेंगे कि ये कहां से किए, तो ये किए गए आ, आपको यहाँ कहीं दिख रहा नहीं है, लेकिन ये किए गए, हाँ यहाँ दिखा है, देखो अब्दुल कलाम आइलैंड से, बराबर है, अब्दुल कलाम आइलैंड जो कि उड़ीसा के कोस्ट के पास है, वहां से इसको टेस्ट फायर किया गया। कब किया गया? तो ये 15 दिसंबर 2022 को वहां से टेस्ट फायर किया गया। ये न्यूक्लियर वॉरहेड ले जाने की, न्यूक्लियर जो बॉम्ब है वो ले जाने की ताकत रखता है। कितना? तो ऑलमोस्ट 1.5 टन का। और इसकी कैपेसिटी कितने दूर जाने की है? तो ये 5000 किलोमीटर से ज्यादा जाने की क्षमता रखता है। तो चाइना वाइना सब अभी आ गए इसकी रेंज में, बराबर है। देखो आप देख सकते हैं इसकी, यहाँ पे अगर आप मैप देख रहे होंगे तो ये रश, चाइना के बाहर, रशिया के बाहर, इधर ऑस्ट्रेलिया की बॉर्डर तक पहुंचने की ताकत रखता है अग्नि 5 मिसाइल, बराबर। तो इसकी इतनी बड़ी रेंज है, इंडिया से इतनी दूर तक ये अटैक कर सकता है, है ना। सिर्फ अग्नि 5 मिसाइल है क्या हमारे पास? नहीं, हमारे पास अग्नि 1 से लेके अग्नि 5 मिसाइल है। अग्नि 1 मिसाइल जो है वो 700 किलोमीटर की रेंज रखती है, बराबर है, अग्नि 1 मिसाइल। वेयर एज अग्नि 5 मिसाइल जो यहाँ तक अग्नि 3 तक दिया है आपको, अब अग्नि 5 जो है ये वो 5000 किलोमीटर की, 5000 किलोमीटर की रेंज रखती है, 5000 किलोमीटर तक 1.5 टन का न्यूक्लियर वॉरहेड ले जाने की ताकत रखती है, ठीक है। तो ये हमको याद रखना है। दो तीन चीजें इसमें बनेगी। पहले it is nuclear capable missile, दूसरा it is a ballistic missile. Ballistic missile मतलब क्या? जो ऐसे करके अटैक करे, बराबर है, है ना। तो ये ऐसे ऑर्बिट में जाके अटैक करे, इसको बोलते हैं बैलिस्टिक मिसाइल। तो और कहां से किया गया? तो अब्दुल कलाम आइलैंड से, जो off the coast of Odisha है, वहां से ये किया गया। और इसका रेंज कितना है? इसका रेंज है 5000 किलोमीटर। कुछ एडिशनल इंफॉर्मेशन है जो आप लिख लीजिए। वो एडिशनल इंफॉर्मेशन ऐसी है कि इसकी जो हाइट है वो है 17 मीटर्स की। कितना है? 17 मीटर, ये यहाँ पे दिया गया है। इसकी जो हाइट है वो है 17 मीटर की। इसका जो पेलोड कैपेसिटी है वो है 1360 केजी का ना, 1360 केजी का है। रेंज जो है इसकी वो 5000 किलोमीटर्स की है, ठीक। I think यहां तक अग्नि मिसाइल की टेस्ट के बारे में आपको सारी आइडियाज अभी आ गई होगी। चलो अब चलेंगे हम लोग अगले पॉइंट की ओर। आगे क्या है? तो आगे है एक एक्सरसाइज, एक बहुत इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज जो कि दो नेबरिंग कंट्रीज के बीच में हो रही है। दो नेबरिंग कंट्रीज कौन सी? एक है इंडिया, दूसरी है नेपाल। तो सूर्य किरण नाम की एक्सरसाइज है, आपको यहाँ पे इमेज में दिख रहा भी होगा। सूर्य किरण नाम की ये एक्सरसाइज है, कौन से दो कंट्रीज के बीच में होती है? तो ये होती है इंडिया के बीच में और नेपाल के बीच में, है ना। तो सूर्य किरण एक्सरसाइज का ये 16वां एडिशन अभी चल रहा है। कहाँ चल रहा है? तो इस बार ये नेपाल में हो रहा है। नेपाल में कहाँ पे? साल झंडी नेपाल, साल झंडी ये वहां पे एक रीजन है नेपाल में, और साल झंडी में नेपाल में वहां पे ये एक्सरसाइज हो रही है। स्पेसिफिक अगर जाना है तो नेपाल आर्मी बैटल स्कूल है साल झंडी में, वहां पे ये हो रहा है। इसका इसमें दो मेन, जो इंडिया की तरफ से पार्टिसिपेट कौन कर रहा है, तो इंडिया की तरफ से फाइव जी आर ये पार्टिसिपेट कर रहे हैं और नेपाल की तरफ से श्री भगवानी बख्श बटालियन जो है वो पार्टिसिपेट कर रही है। और क्या काम वो, और ये कब तक होने वाला है, तो ये होगा ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ दिसंबर तक एक्सरसाइज चलेगी। याद रखने लायक चार चीजें हमेशा एक्सरसाइज में होती है। पहली चीज, कौन से दो कंट्री के बीच में हो रही है, तो यहाँ उसका आंसर है इंडिया और नेपाल। कहाँ हो रही है, साल झंडी में हो रही है, नेपाल में। एडिशन कौन सा है और कब तक हो रही है, तो ये सिक्सटीन्थ एडिशन है। कब तक होगी, उनतीस दिसंबर तक होगी। और सबसे आ, आ, लास्ट में नहीं, और नाम क्या है, तो नाम इसका सूर्य किरण है, ठीक है ना। तो ये चार चीजें हमको हमेशा किसी भी एक्सरसाइज के बारे में याद रखनी है, ठीक है। चलो अब चलेंगे अपन अगले कहानी की ओर। अगली कहानी क्या है हमारी, अगली कहानी है टेररिज्म को पैसा पहुंचाने से रिलेटेड मुद्दे के बारे में। अब ये क्या मुद्दा है देखेंगे। देखो क्या है, सेंट्रल गवर्नमेंट ने ये बोला है, इंडिया की गवर्नमेंट ने बोला है कि वो एक परमानेंट सेक्रेटरिएट बनाएगी। काई के लिए बनाएगी, एनएमएफटी के लिए। एनएमएफटी, अब ये एनएमएफटी का फुल फॉर्म आपको आपको हेडलाइन में भी दिखेगा, यहाँ दिखा है एनएमएफटी मतलब no money for terror. Terror के लिए पैसा नहीं देना है, ये अपनी पहले से भूमिका है, अपनी मतलब, और कोई दे रहा होगा तो उसको रोकना है, ये इंडिया की पहले से भूमिका है। अब इसी के लिए एक एडिशनल स्टेप इंडिया क्या ले रहा है, इंडिया की जो एडिशनल स्टेप है वो है कि इसके लिए अब इंडिया एक परमानेंट सेक्रेटरिएट बनाएगा। पहले तो ये समझेंगे कि ये सेक्रेटरिएट होता क्या है। सेक्रेटरिएट बेसिकली एक एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिस है, है ना, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन या किसी भी लेजिस्लेटिव बॉडी, बराबर है, तो इनका एक एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिस होता है जहां से सारा एडमिनिस्ट्रेशन रन होगा, प्रैक्टिकली सारी चीजें एग्जीक्यूट की जाएगी, बराबर। तो उस एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिस को कहा जाता है सेक्रेटरिएट। अब क्या हुआ था, सत्रह अठारह नवंबर के बीच, सॉरी अठारह उन्नीस नवंबर के बीच, है ना, ये एक कॉन्फ्रेंस हुई थी, conference on counter terrorism financing NMFT, जिसका मत, जिसका नाम क्या था, नो मनी फॉर टेरर। ये एक कॉन्फ्रेंस हुई थी। थर्ड, ये मिनिस्ट्रियल लेवल की कॉन्फ्रेंस थी जिसमें जिसमें ऑलमोस्ट 77 कंट्रीज से और ऑलमोस्ट 12 ऑर्गेनाइजेशन से रिप्रेजेंटेटिव्स आए थे और ये मिनिस्ट्रियल लेवल की कॉन्फ्रेंस हुई थी। इस कॉन्फ्रेंस में निर्णय लिया गया कि इंडिया क्या करेगा, उस आ, उसी में जो चर्चा हुई उसके बेसिस पे इंडिया ने निर्णय लिया है कि सिर्फ मीटिंग करके या चर्चा करके इसका रास्ता निकलना मुश्किल है। तो अब क्या बनाने की जरूरत है, एक administrative office, permanent administrative office बनाने की जरूरत है, ताकि जो जितने भी टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस हैं इनको फंडिंग मिलने से रोका जा सके। देखो टेररिज्म से अगर छुटकारा पाना है तो उसके लिए पहली स्टेप है कि इन ऑर्गेनाइजेशंस को पैसा मिलना बंद हो और जो भी इनको पैसा दे रहा है वो गलत काम में आ, आ, वो, वो, वो टेररिज्म को सपोर्ट ही कर रहा है। तो ऐसी सारी ऑर्गेनाइजेशंस को रोका जाए इन, है ना। तो ये सब करने के लिए एक ऑर्गेनाइजेशन का एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिस होना जरूरी है, क्योंकि कंट्रीज जो होगी वो अपने अपने लेवल पे तो काम कर रही हैं। जब कॉन्फ्रेंस होगी तो सब लोग आएंगे, अपने अपनी चीजें बताएंगे, लेकिन उसके बाद सारी कंट्रीज में कोऑपरेशन कराने का काम, कोलैबोरेशन कराने का काम ये कौन करेगा? एक परमानेंट एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिस अगर होगा वो कराएगा। तो ये परमानेंट एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिस बनाने का काम कौन करेगा? इंडिया इसके लिए आगे आया है। तो इंडिया ने कहा है कि हम लोग परमानेंट एस्टेब्लिश, परमानेंट सेक्रेटरिएट यहाँ पे एस्टेब्लिश करेंगे, ठीक है। ये हमने ऑफर दी है एनएमएफटी का, ठीक। तो I think ये चीज आपको एकदम क्लियर हो गई होगी, बराबर। और ये किसके अंडर होगा? ये होगा होम मिनिस्टर के अंडर। और बताया किसने? मिनिस्टर ऑफ स्टेट जो है होम अफेयर्स के, जिनका नाम है नित्यानंद राय, उन्होंने ये इंफॉर्मेशन दी थी, ठीक है। चलो अब चलेंगे हम अगली कहानी की ओर। अब अगली कहानी क्या है हमारी? अगली कहानी है एक ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड और उसमें हुई एक इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट से रिलेटेड। ऑर्गेनाइजेशन का नाम क्या है? ऑर्गेनाइजेशन क्या है? एक प्राइवेट कंपनी है। नाम क्या है? नाम है डील शेयर। डील शेयर क्या करती है आपको पता होगा, पता नहीं है? अच्छा, अगर नहीं पता होगा तो सुन लीजिए। डील शेयर क्या करती है? डील शेयर बेसिकली एक ग्रोसरी डिलीवरी का ऐप है, बराबर। एक कंपनी है जो ग्रोसरी डिलीवरी करती है। बेसिकली ये जयपुर बेस्ड एक ऑर्गेनाइजेशन है, है ना, और बहुत तेजी से ग्रो भी हो रही है। तो अब जब ग्रो हो रही है तो ये विनीत राव जो है इनके फाउंडर है। अब कंपनी ग्रो हो रही है तो इनको सारी चीजें संभालने के लिए अच्छे व्यक्ति भी चाहिए। तो इनका जो रिटेल का सेक्शन है वो रिटेल के सेक्शन के प्रेसिडेंट के तौर पर इन्होंने कमलदीप सिंह इनको चुना है। कमलदीप सिंह पहले बिग बाजार के सीईओ थे, बराबर। तो बिग बाजार के सीईओ थे, अब वो क्या करेंगे? अब प्रेसिडेंट के तौर पे काम करेंगे। कहां पे? जो रिटेल बिजनेस है इनका, किसका? डील शेयर का रिटेल बिजनेस जो है उसका, उसके प्रेसिडेंट के तौर पे काम करेंगे, ठीक। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज आपको याद रखनी है कि deal share is a Jaipur based grocery delivery app और उसका जो रिटेल सेक्शन है उसके प्रेसिडेंट कौन चुने गए हैं? वो है कमलदीप सिंह, ठीक। तो ये एक इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट। नेक्स्ट, आगे क्या है? आगे एक ऐसी बैंक जिसके बारे में हम इससे पहले भी चर्चा कर चुके हैं। बैंक का नाम है तमिलनाडु मर्सेंटाइल बैंक, टीएमबी। टीएमबी के बारे में हमने चर्चा कब की थी? I think जितना मुझे याद है एक दो दिसंबर के आसपास हमने इस पे चर्चा की थी, बराबर। ये ऑलमोस्ट सत्रह अठारह दिन पहले की बात है, आम, हमने इस पे चर्चा की थी। तो चर्चा क्या हुई थी तब कि आरबीआई ने तमिलनाडु मर्सेंटाइल बैंक को ऑथराइज किया है कि अब आप गवर्नमेंट का बिजनेस कर सकते हो, बराबर। ये पंद्रह सोलह दिन पहले की बात है।
अब आ, ये इसी के बाद अभी ये दूसरी न्यूज आई है, दूसरी नहीं एक्चुअली तीसरी न्यूज है कि अब अपना और बिजनेस टीएमबी बढ़ाने की कोशिश कर रही है। क्यों बढ़ा रही है ये भी थोड़ा जानना पड़ेगा ना, बैकग्राउंड तो पता हो चीजों का तब ध्यान में रहेगा। देखो तमिलनाडु मर्सेंटाइल बैंक ये स्टॉक एक्सचेंज पे लिस्ट हुई, बराबर है। अब लिस्टिंग होने के बाद इन्होंने अपना ग्रो करना शुरू कर दिया, यानी और बढ़ाया है, अपनी ग्रोथ को और बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये इसका लिस्टिंग हुआ। इसका लिस्टिंग कब हुआ? I think इसका जो लिस्टिंग हुआ वो हुआ सितंबर में, राइट। तो इसका लिस्टिंग हुआ सितंबर 2022 में, और लिस्टिंग के बाद से ही कंपनी बहुत तेजी से आगे बढ़ रही है। अभी कुछ ही दिन पहले एक न्यूज आई थी कि इन्होंने दो ऑर्गेनाइजेशंस के साथ, यानी दो Insurance कंपनीज के साथ, कौन सी कौन सी, एक तो है चोलामंडलम जनरल Insurance कंपनी, है ना, चोलामंडलम जनरल Insurance कंपनी, और दूसरी है मैक्स लाइफ Insurance कंपनी। इनके साथ टाई अप किया ताकि इनकी Insurance के प्रोडक्ट्स टीएमबी बेच सकेगी। तो ये एक जो न्यूज थी वो आई थी कुछ दिन पहले, I think सात आठ दिन पहले की ये न्यूज है। और आज कौन सी न्यूज आई? आज जो न्यूज आई वो है कि अब टीएमबी और किसके Insurance प्रोडक्ट बेचेगी, तो अब इन्होंने टाई अप किया है Kotak Mahindra general insurance company के साथ। तो अब ये बेचेगी Kotak Mahindra general insurance company के भी प्रोडक्ट्स, ठीक है। तो अभी पिछले पंद्रह दिन में ही तीन इंपॉर्टेंट न्यूज टीएमबी से रिलेटेड है, तो कोई भी एक न्यूज आ सकती है। इतना ही नहीं, टीएमबी का हेडक्वार्टर जो टुथुकुड़ी में है तमिलनाडु में, उसके भी बारे में पूछा जा सकता है। तो हमको तीनों न्यूज पता होनी चाहिए। पहली जो आई थी दिसंबर की शुरुआत में, वो थी कि आरबीआई ने इनको परमिशन दे दी है गवर्नमेंट का बिजनेस करने की। दूसरी आई थी ये चोलामंडलम जनरल Insurance कॉर्पोरेशन और मैक्स लाइफ Insurance कंपनी के साथ इनका टाई अप हुआ है। और तीसरी जो न्यूज अभी आई है वो है कि कोटक महिंद्रा Insurance कंपनी के साथ भी, Kotak Mahindra general insurance company के साथ भी इनका टाई अप हो गया है, ठीक, ओके। तो अब चलेंगे हम लोग आगे अगली कहानी पे। अगली कहानी क्या है? अगली कहानी है एक बहुत, ये एक्चुअली बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज है। इंडिया ने ग्रुप ऑफ फ्रेंड्स नाम से एक, एक क्या बोलेंगे उसको हम, लॉन्च, ग्रुप ऑफ फ्रेंड्स नाम से एक इनिशिएटिव लॉन्च किया है। इसको इनिशिएटिव बोलना ज्यादा अच्छा रहेगा। ग्रुप ऑफ फ्रेंड्स नाम से एक इनिशिएटिव लॉन्च किया है। क्यों लॉन्च किया है? तो इसका जो ऑब्जेक्टिव है वो है अकाउंटेबिलिटी को प्रमोट करना। किसके अगेंस्ट? तो जो क्राइम्स होते हैं ना पीस कीपिंग फोर्सेस के अगेंस्ट या पीस कीपर्स के अगेंस्ट, उनको बोला जाता है पीस कीपिंग फोर्सेस या पीस कीपर्स के अगेंस्ट जो क्राइम्स होते हैं उनके अगेंस्ट अकाउंटेबिलिटी फिक्स करने के लिए, प्रमोशन करने के लिए, उसका प्रमोशन करने के लिए एक इनिशिएटिव इंडिया ने लिया है, जिसका नाम क्या रखा गया है? ग्रुप ऑफ फ्रेंड्स। अब ये ग्रुप ऑफ फ्रेंड्स है क्या, ये अपन समझेंगे पहले। देखो, पीस कीपिंग फोर्सेस जो है वो यूनाइटेड नेशंस का एक बहुत इंपॉर्टेंट अंग है। क्या होता है, यूनाइटेड नेशंस को दुनिया भर में शांति रखने के लिए यूनाइटेड नेशंस की एक आर्मी चाहिए। अब ये यूनाइटेड नेशंस की आर्मी जो होती है वो दुनिया भर की सारी कंट्रीज के, बहुत सारी कंट्रीज की, सारी नहीं लेकिन बहुत सारी कंट्रीज क्या करती है, अपने आर्मी मैन, अपने पर्सनल, अपनी पुलिस के लोगों को यूनाइटेड नेशंस के अलग अलग प्रोजेक्ट्स के लिए भेजती है। इंडिया ने आज तक United Nations peace keeping force, इसको बोला जाता है United Nations peace keeping force. अब ये United Nations peace keeping force में सबसे ज्यादा पर्सनल अगर किसी कंट्री ने भेजे हैं तो वो इंडिया ने भेजे। अभी तक हमारे ढाई लाख से ज्यादा पर्सनल ने यूनाइटेड नेशंस की पीस कीपिंग फोर्सेस में सेवाएं दी है, डिफेंस पर्सनल्स ने भी और पुलिस ने भी, तो दोनों ने दी है। इसको बोला जाता है यूनाइटेड नेशंस का पीस कीपिंग फोर्स। ये दुनिया में अलग अलग जगह पे, अलग अलग चार कॉन्टिनेंट्स में इनके अलग अलग प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं। प्रोजेक्ट्स यानी ऐसी जगह जहां पे अनस्टेबल इंस्टेबिलिटी है, तो वो इंस्टेबिलिटी वाले एरियाज में ये जाते हैं और वहां पे शांति प्रस्तापित करने का काम इनका होता है। तो इसमें इंडियंस होते हैं। अब क्या है, आ, इनका जो ड्रेस होता है, अब यहाँ पे देखना, इनका जो यूनिफॉर्म होता है, ड्रेस नहीं यूनिफॉर्म होता है, इसमें नीली टोपी होती है, बराबर है, आपको यहाँ दिखेगा, तो ये नीली टोपी होती है, बराबर है। अब यहाँ जिनके, यहाँ जो जिनकी इमेज आपको दिख रही है, ये दोनों हमारे जवान इसी साल सितंबर में पीस कीपिंग फोर्सेस का हिस्सा रहते वक्त शहीद हुए। यानी ये इंडिया ने जो पीस कीपिंग फोर्सेस में जो हमारे जवान भेजे हैं, उनकी वहां पे सेवाएं देते हुए उन वो मार्टियर हो गए, उन्होंने अपना बलिदान दिया। देखो, इंडिया के लिए लड़ते वक्त तो हमारे जवानों का बलिदान, हमारे जवान बलिदान देते हैं, बराबर है, यानी वो सबसे बड़ा बलिदान होता है लोगों के लिए अपनी लाइफ देना। इन्होंने भी वही किया है, लेकिन ये United Nation peace keeping force में थे, बराबर। तो और और एक बात, एक एडिशनल इंफॉर्मेशन, आज तक जितने लोगों की शहादत हुई है यूनाइटेड नेशंस की पीस कीपिंग फोर्सेस में, उनमें सबसे ज्यादा नंबर इंडियंस का रहा है, सबसे बड़ा नंबर इंडियंस का है उसमें, ठीक है। तो इसलिए इंडिया ने ये इनिशिएटिव लिया है कि हम एक ग्रुप ऑफ फ्रेंड्स नाम से एक इनिशिएटिव लेंगे, जिसके अकॉर्डिंग ये जो भी लोग हैं, जो यूएन पीस कीपिंग फोर्सेस में जो भी लोग हैं, उनको जो उनकी उनके अगेंस्ट क्राइम जो लोग करेंगे उन पे अकाउंटेबिलिटी फिक्स करने की जरूरत है, ठीक है। तो ये इंडिया ने यूनाइटेड नेशंस में इनिशिएटिव लिया है। तो ये ग्रुप ऑफ फ्रेंड्स जो रहेगा, इसको इंडिया के साथ और कौन चेयर करेगा, तो इसको चेयर करेगा इंडिया, तो चेयर करेगा ही, साथ में कौन करेगा, बांग्लादेश, इजिप्ट, फ्रांस, मोरक्को और नेपाल, इतनी कंट्रीज मिलके इसको को चेयर करेंगी।
है ना। इसका एक एजेंडा रहेगा, साल भर में इनकी एक मीटिंग होगी जिसके अकॉर्डिंग ये अकाउंटेबिलिटी फिक्स करने का काम किया जाएगा। अब एक बात और समझने लायक है इसमें, समझने जैसी है या समझनी चाहिए कि इंडिया ने ये किया कैसे यूनाइटेड नेशन में। अरे तो अभी यूनाइटेड नेशन की जो सिक्योरिटी काउंसिल है ना, उसका प्रेसिडेंट कौन है? उसका प्रेसिडेंट इंडिया है फिलहाल। दिसंबर 2022 ये महीने के लिए India United Nation Security Council का प्रेसिडेंट है, बराबर है। हमने घाना से प्रेसिडेंसी ली थी, यानी नवंबर में जो थे वो घाना थे, और अगले महीने यानी जनवरी 2023 में जापान रहेंगे, उसके बाद फिर फरवरी में माल्टा रहेगा, माल्टा ये कंट्री रहेगी। तो हर एक कंट्री को चांस मिलता है प्रेसिडेंट बनने का, तो इंडिया को भी इस महीने में प्रेसिडेंसी इंडिया के पास है, तो इसीलिए इसी के साथ और ये चांस अभी मिला है, तो इसमें बहुत इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव इंडिया ने लिया है। तो पीस कीपिंग फोर्सेस में जो लोगों की शहादत होती है उनके अगेंस्ट वो जो क्राइम होते हैं उनकी अकाउंटेबिलिटी फिक्स करना बहुत जरूरी है, उसके लिए इंडिया का ये इनिशिएटिव है। इन्हीं को पीस कीपिंग फोर्सेस को ही ब्लू हेलमेट्स कहा जाता है। जैसे मैंने कहा ये ब्लू टोपी या ब्लू कलर के हेलमेट पहनते हैं, इसलिए इनको ब्लू हेलमेट्स या पीस कीपर्स या पीस कीपिंग फोर्सेस ये भी कहा जाता है। I hope ये पॉइंट एकदम डिटेल में आपको समझ गया होगा, एकदम क्लियर हो गया होगा। अगर क्लियर है तो अभी हम आगे चलेंगे। नेक्स्ट, नेक्स्ट जो इशू है वो है नैस्कॉम फाउंडेशन से रिलेटेड। ये पहले नैस्कॉम फाउंडेशन से रिलेटेड, पहले तो नैस्कॉम क्या है ये जान लेते हैं, है ना। तो नैस्कॉम का जो फुल फॉर्म है वो है national association for national association for national association for software and service companies, है ना, national association for software and service companies. तो ये हो गया नास्कॉम। नैस्कॉम सारी सॉफ्टवेयर और सर्विस देने वाली कंपनीज का एक ऑर्गेनाइजेशन है। इनका एक अलग से फाउंडेशन भी है। ये फाउंडेशन क्या करता है, सोशल सेक्टर में काम करता है अलग अलग चीजों के लिए। अब ये कैसे जुड़े हैं, इन्होंने कुछ तो भी लॉन्च किया। क्या लॉन्च किया? एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम इन्होंने लॉन्च किया। एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम ये वैसे नीति आयोग का प्रोग्राम है, इसको नैस्कॉम फाउंडेशन ने भी लॉन्च किया। इसके द्वारा क्या करेंगे नैस्कॉम फाउंडेशन, इसके द्वारा 100 ऐसे डिस्ट्रिक्ट्स ऑर्गेनाइज करेंगे जहां पे ये डिजिटल लिटरेसी स्प्रेड करने का काम करेंगे। डिजिटल लिटरेसी हो गया या ई गवर्नेंस हो गया या लोगों को डिजिटल, डिजिटली जितनी उनको सर्विसेज अवेलेबल है गवर्नमेंट के द्वारा उसकी इंफॉर्मेशन मिलनी चाहिए, इसके लिए नैस्कॉम काम करेगा। तो इसके लिए सबसे पहले उन्होंने 55 डिस्ट्रिक्ट्स का चयन किया है, बाकी और 45 डिस्ट्रिक्ट का चयन धीरे धीरे करके कंप्लीट होगा। तो 55 डिस्ट्रिक्ट में शुरू करते हुए नैस्कॉम का एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम ये शुरू हो चुका है।
इन्होंने लॉन्च किया है। संभालेगा कौन? तो इसको नीति आयोग में जो इसके मिशन डायरेक्टर है उनका नाम है मिस्टर राकेश रंजन। तो राकेश रंजन ये मिशन डायरेक्टर है। काय के मिशन डायरेक्टर है? एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स प्रोग्राम के नीति आयोग में ये इसको संभालेंगे। और बाकी जो इसके लिए लगने वाली सर्विसेज है वो सारी कौन प्रोवाइड करेगा? तो वो नैसकॉम करेगा। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। ये पूछा जा सकता है कि कौन सी ऑर्गेनाइजेशन ने एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम लॉन्च किया विद नीति आयोग, तो ये आपको याद रखना है, वो ऑर्गेनाइजेशन का नाम है नैसकॉम फाउंडेशन। और नैसकॉम का मतलब क्या होता है? National association for software and service companies. ठीक, तो इस ऑर्गेनाइजेशन के बारे में भी आपको पता होना चाहिए। चलो अब चलते हैं हम अगले पॉइंट की ओर। वैसे ये जो प्रोग्राम रहेगा, इनका कहना है कि ऑलमोस्ट 3.5 मिलियन लोगों तक, लोगों की लाइफ पे ये असर डालने वाला है, तो this is a big big number. चलो नेक्स्ट अगले पॉइंट पे चलते हैं। राफेल का पॉइंट अगला था, ओके हाँ, राफेल बहुत चर्चा में था कुछ साल पहले, राफेल है ना। क्या राफेल की डील हुई थी? किसके साथ डील हुई थी? इंडिया राफेल के जेट्स खरीदने वाला था, खरीदने वाला था मतलब खरीद खरीदने वाला था मतलब पैसे का पेमेंट हो गया था, राफेल के जेट्स आने वाले थे। कितना का डील हुई थी? ये डील हुई थी साठ हजार करोड़ की। किसके साथ हुई थी? फ्रांस के साथ। फ्रांस मतलब सरकार बेचने वाली थी क्या? नहीं, तो फ्रांस की एक कंपनी है डेसॉल्ट एविएशन, तो वो डेसॉल्ट एविएशन से इंडिया की डील हुई थी कि डेसॉल्ट एविएशन अपने को छत्तीस राफेल के जेट्स देगा, छत्तीस। और अभी पंद्रह दिसंबर को आखिरी छत्तीसवां जेट इंडिया को मिल गया है। तो राफेल जेट्स की पूरी की पूरी डिलीवरी इंडिया को मिल चुकी है। अब राफेल ये है क्या? तो बेसिकली ये एक फाइटर जेट है। कौन से जनरेशन का? देखो हमने जनरेशन की बात की थी अभी कुछ दिन पहले, याद है ना, पांचवा जनरेशन। अभी बहुत सारी कंट्रीज है जो फिफ्थ जनरेशन एयरक्राफ्ट यूज कर रही है और सिक्स्थ जनरेशन के लिए कुछ कंट्रीज साथ में आई है। मैंने आपको बताया था, अगर आपको याद होगा तो, है ना, जैसे जापान या यूके और इटली, ये साथ में आके सिक्स जनरेशन का एयरक्राफ्ट बनाने की हमने बात की थी। तब मैंने आपको बताया था कि इंडिया अभी 4.5 जनरेशन के एयरक्राफ्ट यूज कर रहा है, जैसे राफेल है। तो ये राफेल क्या है? ये 4.5 जनरेशन का, इसको अपन 4.5 जनरेशन का बोलेंगे। तो ये 4.5 जनरेशन का एयरक्राफ्ट है, है ना। और 15 दिसंबर को अपने को ये छत्तीसवां एयरक्राफ्ट मिला। आते आते बीच में यूएई में रुका था तेल भराने के लिए, फिर उसके बाद वापस यहाँ पे पहुंच गया। तो आपको याद रखना है कौन सी कंट्री से आया है, फ्रांस से आया है। कितने का डील हुआ? साठ हजार करोड़ का डील हुआ था। कौन सी कंपनी के साथ डील हुआ था? डेसॉल्ट एविएशन के साथ डील हुआ था। ठीक, इतनी सी बात है इसमें याद रखने लायक। हमने छत्तीस राफेल विमान खरीदे थे। चलो अब चलते हैं अगले कहानी की ओर। अगली कहानी है हार्वर्ड यूनिवर्सिटी से।
यहाँ पे अपन एक, एक नाम भी पढ़ने वाले हैं, जिनको पता है बहुत ही अच्छा, जिनको नहीं पता उनके लिए नई इंफॉर्मेशन होगी। क्या है ये न्यूज पहले पढ़ लेते हैं, है ना। क्या है news? Harvard Harvard University appoints Claudine Gay as first black president. हाँ, ये आपको यहाँ पे क्लॉडिन गे दिख रही होगी, है ना। इनको ये फर्स्ट ब्लैक प्रेसिडेंट बनी है, कहाँ की? हार्वर्ड यूनिवर्सिटी की। एक्चुअली किसी भी आईवी लीग यूनिवर्सिटी की पहली महिला ब्लैक प्रेसिडेंट बनी है। कौन सी यूनिवर्सिटीज बोले सर? Ivy league universities. ये आईवी लीग यूनिवर्सिटीज क्या है? ये यहाँ लिखा है Ivy League university. Ivy League वैसे तो एक एथलेटिक कॉन्फ्रेंस है, बराबर है, लेकिन इसमें जो यूनिवर्सिटीज पार्टिसिपेट करती है वो सबसे एलीट या दुनिया की टॉप मोस्ट यूनिवर्सिटीज में कंसीडर की जाती है। ऐसा नहीं है कि यही दुनिया की टॉप मोस्ट यूनिवर्सिटीज है, लेकिन ये ट्रेडिशनली दुनिया की टॉप मोस्ट यूनिवर्सिटीज रही है। तो देर आर एट यूनिवर्सिटीज, ये आठ यूनिवर्सिटीज जो है वो यूनाइटेड स्टेट्स की है। कौन सी कौन सी यूनिवर्सिटी आती है इसमें? तो इसमें आती है हार्वर्ड यूनिवर्सिटी, फिर आती है पेंसिल्वेनिया की यूनिवर्सिटी, येल यूनिवर्सिटी, है ना, उसके बाद में Columbia University, Princeton University, Brown University, Dartmouth University. ये जो यूनिवर्सिटीज है ये टॉप की यूनिवर्सिटीज है जो रिसर्च के लिए और एकेडमिक्स के लिए पहचानी जाती है। इनको बोला जाता है आईवी लीग यूनिवर्सिटीज। अब आईवी लीग कॉलेज में नंबर लगना यानी बहुत बड़ी बात है, राइट। तो ये आईवी लीग यूनिवर्सिटीज में हार्वर्ड यूनिवर्सिटी है और हार्वर्ड यूनिवर्सिटी की प्रेसिडेंट के तौर पे किसकी अपॉइंटमेंट हुई है? क्लॉडिन गे की अपॉइंटमेंट हुई है। तो ये पहली ब्लैक महिला बनी है जो वहां की प्रेसिडेंट बनी है। ये पहले हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में ही डीन थी और अब वहां पे प्रेसिडेंट बन गई है, ठीक है ना। किसको रिप्लेस करेगी? लॉरेंस बैको को रिप्लेस करेगी। इनका नाम याद रखने की जरूरत नहीं, नहीं पूछेंगे, लेकिन इनका नाम पूछ सकते हैं, क्लॉडिन गे का नाम पूछ सकते हैं, डॉक्टर क्लॉडिन गे, इनका नाम पूछ सकते हैं, याद रखना है। देखो अभी हमने दो दिन पहले कैरन बास के बारे में भी पढ़ा था, अगर आपको याद होगा तो कैरन बास ये पहली ब्लैक महिला मेयर बनी है, कहाँ की? लॉस एंजलिस की। और अभी ये दूसरी न्यूज, पहली ब्लैक महिला जो क्या बनी है, प्रेसिडेंट बनी है किसी भी आईवी लीग यूनिवर्सिटी की, वो हार्वर्ड यूनिवर्सिटी की बनी है और उनका नाम है डॉक्टर क्लॉडिन गे। दोनों नाम और दोनों यूनिवर्सिटी, एक यूनिवर्सिटी का नाम याद रखना है आपको और वो कौन से शहर का नाम, तो लॉस एंजलिस, ठीक। चलो अब चलेंगे अगले कहानी की ओर। अगली कहानी जो अपनी है वो है कि IEX, ये इंडिया का पहला ऐसा पावर एक्सचेंज बना है कि जो कार्बन न्यूट्रल है। अब कार्बन न्यूट्रल ये चीज हमने जो जापान का वो पहला जो पॉइंट देखा था जापान से रिलेटेड टोक्यो वाला, बस वैसा ही कुछ पॉइंट है। कार्बन न्यूट्रल होना मतलब क्या है, इस पे इसको थोड़ा सा समझ लेंगे, छोटी सी चीज, एक बहुत छोटा सा एग्जाम्पल देता हूँ। देखो मैं अभी आपको पढ़ा रहा हूँ, यहाँ ये इलेक्ट्रिसिटी जल रही है।
मतलब अगर मैं ये इलेक्ट्रिसिटी यूज कर रहा हूं तो साल भर में इलेक्ट्रिसिटी यूज करूंगा। अब साल भर अगर मैं इलेक्ट्रिसिटी यूज करना हूं तो मतलब क्या कि मेरे लिए जो ये इलेक्ट्रिसिटी बन रही है ये बनाने के लिए भी खर्चे हो रहे होंगे, बराबर है, पोल्यूशन हो रहा होगा कहीं तो भी, किसी तो भी थर्मल पावर प्लांट में वो कोयला जल रहा होगा और उससे धुआं हो रहा होगा जिससे एनवायरनमेंट खराब हो रहा होगा। तो ये एनवायरनमेंट खराब करने में मेरी भी जिम्मेदारी है, बराबर है ना, मेरी भी जिम्मेदारी है। अब जो कार्बन एमिशन हो रहा है वो मेरी वजह से हो रहा है, तो मैं उसके लिए जिम्मेदार हूं, बराबर। इसका मतलब क्या कि अगर मेरे लिए कार्बन एमिशन हो रहा है, लेट से हम पकड़ लेते हैं कि कितना कार्बन एमिशन हो रहा है मेरे लिए, let us let us assume कि एक केजी का कार्बन एमिशन हो रहा है एक साल में, मैं जितना भी कर रहा हूं, सर एक केजी कर रहा हूं, अभी इतना कार्बन छोड़ रहे हैं ना अपन, ये एग्जांपल के लिए पकड़ा है एक केजी, एक केजी का कार्बन का एमिशन हो रहा है लेट से साल भर मैं जितनी इलेक्ट्रिसिटी यूज कर रहा हूं उसके लिए, तो ये तो मेरी जिम्मेदारी हो गई, ये मेरा लोन हो गया, बराबर। अब मुझे क्या करना पड़ेगा, इतना ही इसको अगर मैं जीरो करना है तो क्या करना पड़ेगा कि मैं ये प्रोड्यूस करने के लिए कार्बन एमिशन नहीं करूं। तो अगर मैंने ये इलेक्ट्रिसिटी जो मैं यूज कर रहा हूं इसके लिए सोलर पैनल्स लगा दिए तो फिर वो एक केजी का कार्बन एमिशन नहीं होगा, मतलब मैं कार्बन जीरो कार्बन वाला बन जाऊंगा फिर। ये इतना छोटा सा एग्जाम्पल है। या फिर ऐसा भी हो सकता है कि ये जो मैं एक केजी का कार्बन का एमिशन कर रहा हूं, बराबर है ना, in the form of CO2, जो ये कार्बन का एमिशन मैं एक केजी का कर रहा हूं वो एब्जॉर्ब करने के लिए मैं इतने सारे प्लांट लगा दूं कि वो CO2 absorb हो जाए, तो इसके लिए मेरे को एक केजी एब्जॉर्ब करने लायक उतने सारे प्लांट लगाने पड़ेंगे, तब कहां पे ये एब्जॉर्ब होगा और फिर से मैं जीरो कार्बन वाला बन जाऊंगा या कार्बन न्यूट्रल बन जाऊंगा। तो जितना कार्बन आप एमिट करते हैं उतना कार्बन आपकी एब्जॉर्ब करने की क्षमता होनी चाहिए, या आप प्रोडक्शन ही कम कीजिए, बराबर। एक तो आप एब्जॉर्ब कीजिए या फिर इसका प्रोडक्शन ही मत कीजिए, सोलर पैनल्स लगाइए और कार्बन एमिशन को टालिए, ऐसा हो सकता है, बराबर। तो ऐसा ही आईएक्स ने किया है। आईएक्स ने क्या किया है, कार्बन न्यूट्रल बन गई है, मतलब ये जितना कार्बन एमिशन कर रही है वो सारे को एब्जॉर्ब ये कर रही है, या फिर ये कार्बन एमिशन बहुत ही कम कर रही है, बराबर है, और जितना भी कर रही है उसको भी एब्जॉर्ब करा ले रही है। तो ऐसा करने वाली ये पहली, इंडिया की पहली पावर एक्सचेंज बन गई है। अब आईएक्स ये पावर एक्सचेंज मतलब है क्या, ये भी देख लेंगे, बराबर। आईएक्स बोले तो इंडियन एनर्जी एक्सचेंज, बराबर। ये इंडिया का पहला पावर एक्सचेंज है, है ना, ये इंडिया का पहला पावर एक्सचेंज है जो कार्बन न्यूट्रल बन गया है। तो आईएक्स बेसिकली एक पावर एक्सचेंज है जहां पे जिसको पावर चाहिए और जिसको पावर बेचनी है वो सब इकट्ठा आ जाते, जो भी सर्विसेज लेनी है उससे रिगार्डिंग वो भी वहां पे मिल जाती है, ठीक है ना। तो इसको बोला जाता है आईएक्स। अब आपने इंडियन गैस एक्सचेंज के भी बारे में सुना होगा, आईजीएक्स, ये IGX जो है इंडियन गैस एक्सचेंज, ये IEX की सब्सिडरी है, ठीक है ना। इसकी सब्सिडरी कौन सी है? IGX। I hope ये दोनों चीजें आपको क्लियर हो गई होगी। तो हमारा जो टारगेट है 2070 तक जीरो कार्बन या कार्बन न्यूट्रल कंट्री बनने का, जीरो कार्बन इमिशन हमको करना है 2070 तक, तो वो टारगेट अपना अचीव करने के लिए हर एक ऑर्गेनाइजेशन को ये करना पड़ेगा, एट इंडिविजुअल लेवल आल्सो और एट ऑर्गेनाइजेशनल लेवल आल्सो। ठीक है, चलो अब चलेंगे हम लोग अगली कहानी की ओर। अगली कहानी आती है इंडिया इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल से। इंडिया इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल जो 2022 का हो रहा है, इंडिया इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल ये 2022 का जो इंडिया इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल हो रहा है वो एक्चुअली 2023 में हो रहा है। तो 2023 में कहाँ हो रहा है? तो ये 2023 में हो रहा है भोपाल में, है ना। तो इंडिया इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल कौन सा? 2022 का, ये भोपाल में हो रहा है। और कब हो रहा है? जनवरी 2023 में हो रहा है। आपको यहाँ पे डेट्स दिखेगी, बहुत छोटे से में लिखा है लेकिन मैं यहाँ लिख देता हूँ आपको, 21 से 24 जनवरी में होगा ये 2023 में। तो 2023 में ये होगा, है ना। कहाँ पे होगा? भोपाल में होगा। इतना आपको याद रखना है। इसका कौन सा एडिशन होगा? तो इसका आठवां एडिशन होगा। कौन कराएगा इसको? इसको कराएंगे ministry of science and technology and earth science in association with Vigyan Bharati. Vigyan Bharati के साथ ministry of science and technology and earth sciences, ये पूरी मिनिस्ट्री, जिनके मिनिस्टर कौन है? इसके मिनिस्टर है Jitendra Singh, minister of state है विथ इंडिपेंडेंट चार्ज, ठीक है ना। तो उनके अंडर ये मिनिस्ट्री आती है जितेंद्र सिंह के अंदर। और ये ministry international India international science festival organise करती है। कहाँ होने वाला है? भोपाल में। कब होने वाला है? 21 जनवरी से लेके 24 जनवरी तक। कब? 2022 का फेस्टिवल है, जनवरी 2023 में होगा। क्लियर? चलो अब चलेंगे अगली कहानी की ओर। अगला पॉइंट है, हाँ, तो अगला जो हमारा पॉइंट है वो क्या है? वो है कि नमामि गंगे, ये जो बहुत इंपॉर्टेंट सा प्रोजेक्ट है हमारे प्राइम मिनिस्टर का, उसको यूनाइटेड नेशंस ने रिकॉग्नाइज किया है। क्या करके रिकॉग्नाइज किया है? तो इसको रिकॉग्नाइज किया है कि ये दुनिया के टॉप 10 रिस्टोरेशन फ्लैगशिप प्रोजेक्ट्स में से एक है। अब ये क्या कहानी है इसको हम लोग डिटेल में समझेंगे, ठीक है ना। तो यूनाइटेड नेशंस ने आ, अभी यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट प्रोग्राम जो है उसका एक फंक्शन चल रहा था, कहां पे? मॉन्ट्रियल में, कनाडा में, और वहां पे ये अवार्ड्स दिए जा रहे थे। तो जी अशोक कुमार इंडिया की तरफ से वहां पे पहुंचे थे। वहां क्या हुआ कि इन्होंने 150 एंट्रीज ली थी अलग अलग, ऑलमोस्ट सत्तर कंट्रीज से, ऑलमोस्ट सेवेंटी कंट्रीज में से डेढ़ सौ एंट्रीज आई थी, जिन्होंने अपने अलग अलग प्रोजेक्ट्स वहां पे शोकेस किए थे कि हम ये रिस्टोरेशन के प्रोजेक्ट्स कर रहे हैं। अब रिस्टोरेशन के प्रोजेक्ट्स का मतलब क्या, देखो तो यूनाइटेड नेशंस ऐसे कुछ प्रोजेक्ट्स को अवार्ड करता है जो प्रोजेक्ट्स एक तो प्रिवेंट करते हैं ना, जो एनवायरमेंट को नुकसान हो रहा है उसको प्रिवेंट करते हैं एक, प्लस उसको रिस्टोर करते हैं, बराबर है, यानी रिस्टोर करते हैं या उसको रिवर्स करते हैं ना। तो ये रिवर्स करते हैं, निगेटिव इंपैक्ट तो एनवायरमेंट पे हो गया, लेकिन उसको रिवर्स भी किया जा सकता है। ऐसे जो प्रोजेक्ट है उनको रिस्टोरेशन फ्लैगशिप की लिस्ट में लाया जाता है। तो दुनिया के टॉप रिस्टोरेशन फ्लैगशिप अवार्ड्स जो दिए गए उसमें एक किसको मिला, उसमें मिला है नमामि गंगे को। अब नमामि गंगे, इसका पूरा नाम क्या है? इसका नाम है national mission for clean Ganga. National mission for clean Ganga, ये मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति यानी जल शक्ति मंत्रालय के अंडर आता है, बराबर। और इसको यूनाइटेड नेशंस ने top ten world restoration flagship programmes में चुना है, ठीक है। तो ये जो प्रोग्राम था ये वो पहला प्रोग्राम था जब हमारे प्रधानमंत्री पहली बार मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बने थे वाराणसी से, तब इन्होंने ये प्रोग्राम लॉन्च किया था। पहली बार मेंबर ऑफ पार्लियामेंट भी बने, एमपी भी बने और तभी पीएम भी बने। तो एमपी और पीएम बनने के बाद इन्होंने वाराणसी से ये पहला मेजर प्रोग्राम लॉन्च किया था जिसका नाम है नमामि गंगे। तो इसको दुनिया का टॉप टेन रिस्टोरेशन फ्लैगशिप का प्रोग्राम करके चुना गया है, ठीक है। तो ये हो गई आज की सारी कहानियां। अब हम चलेंगे अगले स्लाइड की तरफ जो कि आखिरी स्लाइड है, जिसमें आपको आज जो भी बताया है उससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस है। कुछ क्वेश्चंस ऐसे भी हो सकते हैं जो आज बताए हुए पॉइंट से रिलेटेड है और थोड़ा ढूंढने के बाद आपको शायद मिल जाए, ठीक है। तो थोड़ा आप एडिशनल पढ़ाई भी करो, इसलिए दिए हैं। तो क्या क्या है, पहला आंसर इसका मैंने आपको स्लाइड में बताया है क्या कि who is the first black person to become the president of Ivy League University. पहली ब्लैक महिला वो कौन सी है जो आईवी लीग यूनिवर्सिटी की प्रेसिडेंट बनी है, तो ये इसका आंसर आपको देना है। दूसरा फर्स्ट ब्लैक पर्सन नहीं, इसको अपन वो करेंगे women, woman, first black woman to become the president of Ivy League University. दूसरा, दूसरे का जवाब मैंने आपको स्लाइड में तो नहीं बताया, लेकिन इसका जवाब आपको ढूंढ के निकालना है। क्या कि अग्नि मिसाइल बनाता कौन है, है ना। अग्नि मिसाइल के बारे में देखा आज हमने, अग्नि पांच मिसाइल का लॉन्च किया गया, तो ये बनाता कौन है, इसका आंसर आपको ढूंढना है और कमेंट बॉक्स में देना है। थोड़ा सा ढूंढा भी करो, है ना। नेक्स्ट, तीसरा, इसका जवाब मैंने आपको बताया है कि कौन सी country will succeed India as the president of United Nation Security Council. दिसंबर 2022 में तो हम हैं यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के प्रेसिडेंट।
जनवरी 2023 में कौन रहेगा, इसका आंसर आपको बताना है। तीसरा, चौथा क्वेश्चन जो है, ये सूर्य किरण एक्सरसाइज जो होती है जो इंडिया और नेपाल के बीच में हो रही है, वो कहाँ हो रही है, तो वो लोकेशन का नाम आपको बताना है। और पांचवा, कौन सी कंट्री है, कौन सी कंट्री है जिसके दुनिया में सबसे ज्यादा टेलीकॉम सब्सक्राइबर्स है, ठीक है ना। ये सैटकॉम वाला जो हमारा पॉइंट था उससे रिलेटेड है। सैटेलाइट कम्युनिकेशन में तो हम लोग स्पेक्ट्रम का ऑप्शन कर रहे हैं, टेलीकम्युनिकेशन में India is the second, India has the second most subscribers, दुनिया में सेकंड मोस्ट सब्सक्राइबर्स इंडिया के पास है। तो दुनिया में सबसे ज्यादा सब्सक्राइबर्स टेलीकॉम के किस कंट्री में है, ये थोड़ा सा आपको ढूंढ के बताना है। आंसर्स दीजिएगा कमेंट बॉक्स में। आज के लिए इतना ही बस, अब यहीं रुकते हैं। Thank you very much.